हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Solvents used in 1H NMR और प्रोटॉन NMR। तो वैसे तो ये बहुत छोटा सा टॉपिक है, बट इस पे मैं डेडिकेटेड वीडियो क्यों बना रहा हूँ, because जब तक हम लोग को सॉल्वेंट्स के बारे में पता नहीं होगा तब तक हम लोग NMR इंस्ट्रूमेंटेशन या फिर NMR में एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते। और जब भी हम लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम का बात करते हैं तो इससे रिलेटेड कुछ ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं, तो इसका कॉन्सेप्ट एक बार हम लोग अच्छे से समझ जाएंगे तो इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा उसको बहुत ही इजी वे में सॉल्व कर सकते हैं। So let's discuss the details about the solvents used in 1H NMR। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे characteristics of solvents used in NMR। So first characteristic is that chemically inert solvent is used in NMR spectroscopy. Means whenever we are using any solvent in NMR spectroscopy, that should be chemically inert. Means जो solvent होगा वो हमारा जो भी sample है या फिर जो भी molecule है उसके साथ react नहीं करना चाहिए, वो बिल्कुल ही inert होना चाहिए। Second characteristic is that solvent should be magnetically isotropic, which means no preferred direction in nature. इसका मतलब ये होता है कि हम लोग जो भी सॉल्वेंट यूज करते हैं वो मैग्नेटिकली आइसोट्रॉपिक होना चाहिए। मीन्स किसी भी डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई हो तो उस पर सॉल्वेंट का, सॉल्वेंट पर उसका कोई भी इफेक्ट नहीं होना चाहिए। मैग्नेटिक फील्ड कैसे अप्लाई होता है ऑलरेडी हमने डिस्कस किया हुआ है प्रीवियस वीडियोस में, मेनली इंस्ट्रूमेंटेशन में। तो हमारा जो सॉल्वेंट होना चाहिए magnetically isotropic means no preferred direction, means कोई भी डायरेक्शन से मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई हो वो सिमिलरली अप्लाई होना चाहिए। Next one is it should be free from any 1H atom, it should be pure and easily available. तो जब भी हम लोग 1H NMR की बात कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोग प्रोटॉन NMR की बात कर रहे हैं, तो कोई भी सॉल्वेंट हम लोग ऐसा यूज नहीं कर सकते हैं जिसमें 1H atom हो। जैसे वाटर हो गया H2O, methanol हो गया CH3OH, उसमें चार हाइड्रोजन एटम है, 1H atom. तो कोई भी सॉल्वेंट जिसमें 1H atom present होगा उसको directly as a solvent NMR में यूज नहीं करते हैं। तो कौन सा यूज करते हैं या फिर उसका अल्टरनेट क्या है, उसको कैसे प्रोसेस करेंगे कि हाइड्रोजन को रिप्लेस करके कुछ दूसरा चीज उसमें जोड़ दिया जाए और वो हमारा 1H NMR में एज ए सॉल्वेंट यूज हो जाएगा, वो सारा चीज अभी हम लोग इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लोग दो एटम लेते हैं। फर्स्ट होता है हमारा 1H जो होता है हमारा प्रोटॉन, इसका एटॉमिक मास होता है 1, प्रोटॉन होता है 1, इसमें न्यूट्रॉन 0 होता है और इसका स्पिन क्वांटम नंबर होता है 1/2।
मान लो हमारे पास ये वन एच है तो इसमें एक प्रोटॉन हुआ और फर्स्ट प्रोटॉन है उसका आई का वैल्यू, स्पिन क्वांटम नंबर का वैल्यू होता है वन बाई टू। ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है स्पिन क्वांटम नंबर वाले सेक्शन में, बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। तो ये हाफ होता है और इसमें न्यूट्रॉन तो है ही नहीं, तो न्यूट्रॉन का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा स्पिन क्वांटम नंबर में। तो अल्टीमेटली वन एच का जो स्पिन क्वांटम नंबर हाफ होता है, I is equal to half. इसी में अब हम लोग ले लेते हैं ड्यूटेरियम। ड्यूटेरियम में क्या होता है, इसका जो एटम होता है टू एच, इसी को डी से भी डिनोट कर देते हैं हम लोग। तो इसका एटॉमिक मास हो जाता है हमारा टू, प्रोटॉन होता है इसमें वन और न्यूट्रॉन होता है इसमें वन। इसको देखते हैं, ये हमारा ड्यूटेरियम है, इसमें एक प्रोटॉन होता है और एक न्यूट्रॉन होता है। तो इस प्रोटॉन का हमारे पास spin quantum number I is equal to होता है वन बाई टू और इस न्यूट्रॉन का भी I is equal to होता है वन बाई टू। तो one by two plus one by two, दो हाफ को जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, वो वन बन जाएगा। इसलिए ड्यूटेरियम का जो स्पिन क्वांटम नंबर हो जाता है वो हो जाता है वन। तो जब भी हमारे पास कोई ऐसा एटम होता है जिसमें वन एच प्रेजेंट होता है, उसको हम लोग को वन एच को हम लोग टू एच से रिप्लेस कर दें, मीन्स हाइड्रोजन को ड्यूटेरियम से रिप्लेस कर दें, तो उस कंडीशन में उसको हम लोग एनएमआर में एज ए सॉल्वेंट यूज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वन एच का स्पिन क्वांटम नंबर होता है वन बाई टू और जब ये टू एच हो जाता है तो उसका स्पिन क्वांटम नंबर हो जाता है वन। मीन्स जो N M R one H N M R का इंस्ट्रूमेंट है ये टू एच को डिटेक्ट नहीं करेगा, उसका कोई पीक नहीं आएगा। तो सॉल्वेंट का मतलब क्या होता है, हम लोग सॉल्वेंट हमेशा ऐसा यूज करते हैं जिसका जो भी हम लोग स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड यूज कर रहे हैं उसमें उसका पीक ना आए, उसका पीक ना दिखे, उसका सिग्नल ना आए। सेम चीज़ हम लोग यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी में भी करते थे, मिथेनॉल, इथेनॉल, वाटर जो भी सॉल्वेंट लेते थे उनका क्या होता था, जो एब्जॉर्प्शन होता था 200 नैनोमीटर से नीचे होता था, इसलिए उसको एज ए सॉल्वेंट यूज करते हैं। तो सेम चीज़ यहाँ पर भी अप्लाई होता है। यहाँ पर हम लोग क्या काउंट कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोग प्रोटॉन देख रहे हैं। तो कोई भी ऐसा सॉल्वेंट जिसमें वन एच होगा तो उसको एज ए सॉल्वेंट यूज नहीं कर सकते, बट टू एच होगा तो उसको एज ए सॉल्वेंट यूज कर सकते हैं। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं और उसको ले करके आप सॉल्व कर सकते हैं।
B Pharm में यदि रेफरेंस बुक्स पढ़ते हैं तो बहुत अच्छी बात है। यदि आप B. Pharm में भी रेफरेंस बुक्स नहीं पढ़ पा रहे हैं तो एटलीस्ट टेक्स्ट बुक तो पढ़ो ना। हमारा खुद का पब्लिकेशन का आता है टेक्स्ट बुक। यदि आप फर्स्ट सेमेस्टर की बात करेंगे तो एक जो चार सब्जेक्ट के बुक आते हैं। यदि आप थर्ड सेमेस्टर की बात करते हैं तो आपके पास थर्ड सेमेस्टर के पास चार बुक है। यदि आप फिफ्थ सेमेस्टर की बात करते हैं तो फिफ्थ सेमेस्टर के पांचों सब्जेक्ट के बुक्स है हमारे पास। और यदि आप सेवन सेमेस्टर की बात करते हैं तो इसका भी बुक्स हमारे पास अवेलेबल है, चारों बुक्स। इन सब का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर से डायरेक्टली आप ऑर्डर कर सकते हैं और आपके घर तक ये सारे बुक्स डिलीवर हो जाएंगे, ठीक है।
तो नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक अब देख लेते हैं, सॉल्वेंट और solvents should able to dissolve the molecule और सैंपल इन ए रीजनेबल क्वांटिटी। तो जब भी हम लोग सॉल्वेंट यूज़ करते हैं तो वहाँ पर हमें ये भी ध्यान रखना है कि ऐसा है कि मान लो हमारे पास कोई पोलर कंपाउंड है और हमने नॉन पोलर सॉल्वेंट ले लिया, मान लो कार्बन सी सी एल फोर ले लिया, तो उस कंडीशन में क्या होगा, सी सी एल फोर जो पोलर कंपाउंड है इसको तो डिसॉल्व ही नहीं कर पाएगा। जब डिसॉल्व ही नहीं कर पाएगा तो क्या होगा, उसका एन एम आर में तो सैंपल ही प्रॉपरली हमारा प्रिपेयर नहीं हुआ, तो उसका सिग्नल कहाँ से आएगा, उसका पीक नहीं जनरेट होगा। तो उसके लिए हमें देखना है कि जो सॉल्वेंट है वो हमारा जो मॉलिक्यूल है या फिर सैंपल है उसको रीजनेबल क्वांटिटी में डिसॉल्व कर देना चाहिए। उसमें उसकी सॉल्युबिलिटी उस पर्टिकुलर सॉल्वेंट में जो हमारा सैंपल है उसकी सॉल्युबिलिटी बेटर होनी चाहिए। ये कितनी होना चाहिए, अप्रोक्सीमेटली टेन परसेंट और मोर सॉल्युबिलिटी। मीन्स जो भी कंपाउंड है, जो भी सैंपल है, उसकी सॉल्युबिलिटी टेन परसेंट या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए, तभी उसको एज ए सॉल्वेंट हम लोग एन एम आर में यूज़ कर सकते हैं। इसी, इसी प्रॉपर्टी को हम लोग दूसरे वर्ड्स में बोलते हैं, तो इसी को बोलते हैं good solvent capacity. Solvent capacity good होना चाहिए, इसका मतलब उस सॉल्वेंट में पर्टिकुलर जो सैंपल है उसकी सॉल्युबिलिटी ज़्यादा होनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, in one H N M R solvent shouldn't give spin quantum number I is equal to one by two. तो वन एच एन एम आर में जो भी हम लोग सॉल्वेंट लेते हैं उसका spin quantum number one by two नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वन एच एन एम आर की बात कर रहे हैं तो वन एच का स्पिन क्वांटम नंबर कितना होता है, वन बाई टू। तो बाकी और किसी का भी spin quantum number one by two हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, वो हैम्पर करेगा हमारे रिजल्ट को, हमारे रिजल्ट को अल्टर कर देगा। ऐसा पॉसिबिलिटी भी होगा कि जो हमारे पास वन एच एन एम आर में कर रहे हैं और कोई दूसरा हमारे पास एटम है जिसका भी I is equal to one by two है, तो वो भी डिटेक्ट हो सकता है, वो भी डिटेक्ट हो सकता है, इससे हमारा पीक जो है प्रॉपर नहीं आएगा, इसलिए हम लोग अवॉइड करते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या हो गया, और जो हमारे पास एटम्स है जिनका spin quantum number I is equal to one by two होता है, वन एच तो होता ही है, और सी थर्टीन का भी होता है वन बाई टू, एफ नाइनटीन का भी होता है, पी थर्टी वन का भी होता है वन बाई टू। तो हम लोग इस तरीके का जो भी हमारे पास, अ, एटम्स प्रेजेंट होंगे उस तरीके का जो सॉल्वेंट है उसको हमें अवॉइड करना चाहिए। यहाँ पर सी थर्टीन की बात की जा रही है, मीन्स ये कार्बन ट्वेल्व, जनरली कार्बन ट्वेल्व होता है, कार्बन थर्टीन आइसोटॉप होता है, ठीक है। तो कार्बन ट्वेल्व यूज कर सकते हैं, कार्बन थर्टीन नहीं कर सकते। Commonly use solvents in NMR spectroscopy are, यहाँ पर कुछ कॉमनली यूज सॉल्वेंट है जो NMR Spectroscopy में हम लोग यूज करते हैं। इसके अलावा भी और बहुत सारे सॉल्वेंट्स यूज कर सकते हैं, बट ये कॉमनली है जो हम लोग यूज करते हैं। First one is C C L four, carbon tetrachloride. यहाँ पर देख रहे हैं कि कार्बन है, कार्बन मीन्स कार्बन ट्वेल्व है, जिसका हमारे पास स्पिन क्वांटम नंबर जीरो होता है, वो आगे हम लोग देखेंगे। और क्लोरीन है, ठीक है, कार्बन और क्लोरीन है, मीन्स यहाँ पर वन एच तो है नहीं, तो इसको एज ए सॉल्वेंट यूज कर सकते हैं। C S two carbon disulphide, यहाँ पर भी हाइड्रोजन नहीं है, वन एच नहीं है, तो यूज कर सकते हैं।
C D C L three, ये हो गया हमारा क्लोरोफॉर्म का ड्यूटेरियम फॉर्म। मीन्स यहाँ पर C H C L three लोगे तो वो क्लोरोफॉर्म हो जाता है, बट यहाँ पर लिया हमने C D C L three, means जो वन एच है उसको टू एच से हमने रिप्लेस कर दिया है, हाइड्रोजन को ड्यूटेरियम से रिप्लेस कर दिया है, तो इसको बोलते हैं हम लोग Deutero Chloroform. इसको एज ए सॉल्वेंट यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट होता है हमारा C C L three whole twice C O, इसको, इसका जो नाम होता है हेक्साक्लोरो एसीटोन, हेक्साक्लोरो एसीटोन। तो इसमें भी क्या है, इसमें भी हमारा हाइड्रोजन नहीं है, एज ए सॉल्वेंट यूज हो सकता है। नेक्स्ट क्या होता है हमारा, नेक्स्ट होता है हमारा C D three whole twice S O, इसी को हम लोग बोलते हैं ड्यूटेरो डाईमिथाइल सल्फॉक्साइड या फिर deuterium containing D M S O, dimethyl sulphoxide इसका शॉर्ट नेम होता है DMSO। तो DMSO का जो हाइड्रोजन होता है यहाँ पर एस थ्री होता है एक्चुअली DMSO में, उसको डी थ्री मीन्स ड्यूटेरियम से हमने रिप्लेस कर दिया है, तो इसको एज ए सॉल्वेंट यूज कर सकते हैं। ये मैक्सिमम केसेस में DMSO use होता है as a solvent, because DMSO में जनरली हम लोग मानते हैं कि ये जो DMSO होता है ये यूनिवर्सल सॉल्वेंट होता है, इसमें मीन्स पोलर और नॉन पोलर दोनों तरीके के जो सैंपल्स होते हैं वो डिसॉल्व हो जाते हैं, तो ये काफ़ी कॉमनली यूज होता है एज ए सॉल्वेंट। नेक्स्ट होता है हमारा C six D six deutero benzene, means जो बेंजीन है उसका सिक्स जो हाइड्रोजन है उसको ड्यूटेरियम से हमने रिप्लेस कर दिया है, तो इसको भी एज ए सॉल्वेंट यूज कर सकते हैं। तो ये सारे हमारे एज ए सॉल्वेंट हैं NMR Spectroscopy में। अब हम लोग कुछ इंडिविजुअल सॉल्वेंट्स का डिस्कशन कर लेते हैं, इसके अलावा भी और बहुत सारा चीज़ है जो एज ए सॉल्वेंट यूज हो सकता है, ठीक है। तो नेक्स्ट जो होता है हमारा Carbon Tetra Chloride, इसका स्ट्रक्चर देखेंगे तो कुछ इस तरीके से होता है, यहाँ पर बीच में कार्बन है और चार क्लोरीन से अटैच्ड है। अब इसका स्पिन क्वांटम नंबर देखते हैं तो कार्बन जो होता है हमारा जो मेन सी ट्वेल्व होता है, और सी ट्वेल्व का spin quantum number I is equal to होता है जीरो, because उसमें सिक्स प्रोटॉन होते हैं और सिक्स न्यूट्रॉन होते हैं। तो six proton means even number है तो उसका I is equal to हो गया जीरो, सिक्स न्यूट्रॉन वो भी इवन नंबर है तो I is equal to हो गया zero, zero plus zero is equal to zero. तो जो कार्बन ट्वेल्व है उसका I is equal to होता है जीरो। और वैसे हमारा क्लोरीन है, क्लोरीन थर्टी फाइव, ठीक है, तो क्लोरीन थर्टी फाइव में क्या होता है, हम लोग इसका निकालेंगे तो क्या होगा, सेवनटीन होता है इसमें प्रोटॉन और एटीन होता है इसमें न्यूट्रॉन। सेवनटीन प्रोटॉन मीन्स क्या हो गया, इसमें सेवनटीन्थ नंबर का जो प्रोटॉन है उसका स्पिन कितना होगा, आई वैल्यू कितना होगा, स्पिन क्वांटम नंबर कितना होगा, तो होता है थ्री बाई टू। और एटीन न्यूट्रॉन है तो एटीन न्यूट्रॉन क्या है, इवन नंबर है, तो एक दूसरे का स्पिन को कैंसिल कर देते हैं तो उसका न्यूट्रॉन का वैल्यू हो जाता है जीरो। तो अल्टीमेटली जो क्लोरीन है उसका स्पिन क्वांटम नंबर हो जाता है थ्री बाई टू।
जो 17 नंबर का प्रोटॉन का है जो स्पिन, वही चीज़। तो थ्री बाई टू हो गया, यहाँ पर वन बाई टू तो नहीं है, थ्री बाई टू है। तो इसका मतलब क्या है, इसको एज ए सॉल्वेंट हम लोग यूज कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम लोग 1H NMR कर रहे हैं। और वहाँ पर मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि जो भी हमारे पास एटम है जो one by two spin quantum number देंगे उसको यूज़ नहीं कर सकते, बाकी को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर थ्री बाई टू है और जीरो है तो यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल हम लोग ले लेते हैं C H two carbon disulphide का। इसका स्ट्रक्चर देखेंगे तो कुछ इस तरीके से होता है, सी डबल बॉन्ड एस, इधर भी डबल बॉन्ड एस। तो यहाँ पर कार्बन का वही I is equal to zero, sulphur का क्या होता है थर्टी टू, थर्टी टू में क्या होता है सल्फर में सिक्सटीन हमारे पास प्रोटॉन होते हैं, सिक्सटीन न्यूट्रॉन होते हैं, तो दोनों इवन नंबर है, तो दोनों का स्पिन हो गया zero, zero plus zero is equal to zero, तो ultimately spin quantum number zero हो गया। तो सी एच टू को भी एज ए सॉल्वेंट हम लोग यूज कर पाते हैं 1H NMR में। नेक्स्ट होता है हमारा C D C L three Deutero chloroform, जो मैंने पहले ही बताया। तो ये हमारे पास क्लोरोफॉर्म है, तो यहाँ पर कार्बन का I is equal to होता है जीरो, क्लोरीन का I is equal to होता है थ्री बाई टू, पहले ही मैंने बताया। और हाइड्रोजन का क्या होता है, I is equal to होता है वन बाई टू। अब यहाँ पर हम लोग क्लो, क्लोरोफॉर्म है C H C L three, यहाँ पर हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन मीन्स वन एच, और इसका spin quantum number one by two है और 1H NMR ही कर रहे हैं। तो यहाँ पर जब तक हाइड्रोजन है इसको एज ए सॉल्वेंट हम लोग यूज नहीं कर सकते, तो इसको हमें रिप्लेस करना पड़ेगा किससे, ड्यूटेरियम से। यहाँ पर डी से रिप्लेस कर दिया, मीन्स यहाँ पर वन एच है तो यहाँ पर ड्यूटेरियम मीन्स टू एच हो गया, एक, एक प्रोटॉन एक न्यूट्रॉन वाला। तो यहाँ पर कार्बन का वही I is equal to zero, chlorine का हमारे पास थ्री बाई टू। अब ड्यूटेरियम का क्या हो जाता है, टू एच मीन्स वन प्रोटॉन का हाफ स्पिन और वन न्यूट्रॉन का half spin, half plus half मिल करके क्या हो जाता है वन। तो यहाँ पर I is equal to हो गया वन, जब इसका I is equal to one हो गया इस ड्यूटेरियम का, तो इसको एज ए सॉल्वेंट यूज कर सकते हो। अब ये डिटेक्टेबल नहीं है हमारा 1H NMR में। तो यही चीज़ मेन है जो हमारे पास ये जो हाइड्रोजन है उसका ड्यूटेरेशन करना पड़ता है। जब ड्यूटेरेशन करते हैं तो उसको एज अ सॉल्वेंट हम लोग यूज़ कर पाते हैं। फॉर एग्जांपल मिथेनॉल है, जितना भी हाइड्रोजन है उसको रिप्लेस करके हम लोग ड्यूटेरियम से कर दिए। इथेनॉल है, उसमें भी जो भी हाइड्रोजन है उसको ड्यूटेरियम से रिप्लेस कर दिए, तो उनको एज ए सॉल्वेंट हम लोग यूज़ कर लेते हैं। अब आता है लिमिटेशन ऑफ ड्यूटेरेशन। जो हम लोग ड्यूटेरेशन कर रहे हैं मीन्स वन एच को टू एच से रिप्लेस करके हम लोग एज ए सॉल्वेंट यूज कर रहे हैं, तो उसका कुछ लिमिटेशंस होता है। ये लिमिटेशन क्या है, मान लो हम लोग वाटर का बात कर रहे हैं तो वाटर को एच टू ओ को तो एज ए सॉल्वेंट यूज नहीं कर सकते, बट इसको ड्यूटेरेशन कर देंगे तो डी टू ओ जो है ड्यूटेरेटेड वाटर, उसको हम लोग एज ए सॉल्वेंट यूज कर पाना चाहिए हमें, ठीक है। लेकिन इसको भी जनरली हम लोग यूज नहीं कर पाते हैं। क्या होता है इसमें, ये जो हमारे पास वाटर है इसको कन्वर्ट कर देते हैं हम लोग इसमें ड्यूटेरियम में, जो दोनों हाइड्रोजन है उसको ड्यूटेरियम से रिप्लेस कर दिया तो ये हो जाएगा डी टू ओ।
अब यहाँ पर हमें ऑक्सीजन है उसका स्पिन क्वांटम नंबर देखते हैं तो ओ सिक्सटीन होता है, मीन्स एट प्रोटॉन एट न्यूट्रॉन, तो ultimately zero plus zero I is equal to हो जाता है जीरो। स्पिन क्वांटम नंबर बहुत अच्छे से मैंने ऑलरेडी डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, वो आप लोग को देख लेना चाहिए यदि ये चीज़ समझ में नहीं आ रहा है तो। नेक्स्ट होता है हमारा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का वन एच का वन बाई टू होता है, ये आप लोगों को पता है। अब ड्यूटेरियम में आते हैं तो ड्यूटेरियम में भी हमारा ऑक्सीजन का I is equal to zero हो जाएगा, ड्यूटेरियम का I is equal to one हो जाएगा, हमारा ये एच का टू एच का I is equal to one हो जाएगा। तो यहाँ पर अब हाफ ये नहीं रहा तो अल्टीमेटली ये डिटेक्ट नहीं होगा। तो जो डी टू ओ है इसको एज ए सॉल्वेंट हम लोग एन एम आर में यूज कर सकते हैं, बट जब भी हम लोग ये ऐसा करते हैं तो ये आपस में कुछ पार्ट वापस से हमारा चेंज हो करके ये पार्शियल ड्यूटेरेटेड वाटर में कन्वर्ट हो जाता है। मीन्स इसका एक तो ड्यूटेरियम ही रहता है, दूसरा जो हाइड्रोजन है वो मीन्स जो, जो दूसरा वाला ड्यूटेरियम है वो हाइड्रोजन में वापस से कन्वर्ट हो जाता है, रिवर्सिबल होता है। इसको बोलते हैं पार्शियल ड्यूटेरेटेड वाटर। तो अब यहाँ पर वन एच आ गया, वन एच आने की वजह से ये वापस से एन एम आर में सिग्नल देने लगेगा, इसलिए जनरली हम लोग जो वाटर है उसको एन एम आर में एज ए सॉल्वेंट यूज करने के लिए अवॉइड करते हैं, क्योंकि यहाँ पर इसका सिग्नल हमारा आएगा। I is equal to zero हो गया। यहाँ पर वन एच का जो स्पिन क्वांटम नंबर होता है वन बाई टू होता है, ये हमारा एन एम आर में सिग्नल देने लगता है, और यहाँ पर होता है हमारा ड्यूटेरियम। ठीक है, तो ये लिमिटेशन है। अब हम लोग देखते हैं इसका हाइड्रोजन बॉन्डिंग पे क्या इफेक्ट आता है। तो फर्स्ट होता है हमारा it will increase the delta value. Means जब भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है तो delta value means chemical shift का जो वैल्यू होता है वो इंक्रीज हो जाता है। केमिकल शिफ्ट का वैल्यू क्या होता है वो आगे के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि डेल्टा वैल्यू क्या होता है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, वो सारा चीज़ हम लोग अपकमिंग वीडियो में डिस्कस करेंगे। Due to hydrogen bonding deshielding occurs. तो जब भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगा तो वहां पर क्या होगा, डीशील्डिंग होगा। क्यों होगा आगे देखेंगे उसको। हायर कंसंट्रेशन ऑफ OH और NH group leads to hydrogen bonding and the electron transfer from hydrogen, ultimately deshielding takes place. तो जब भी हमारे पास OH या फिर NH group का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है तो वहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, और जब हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है तो इलेक्ट्रॉन का जो ट्रांसफ़र होता है हाइड्रोजन से होने लगता है किसके साथ, इलेक्ट्रोनिगेटिव जो एटम अटैच्ड होता है, जैसे यहाँ पर ऑक्सीजन है या फिर नाइट्रोजन है, उसकी तरफ इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र होने लगता है। जब ये इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र होने लगता है तो ये अल्टीमेटली लीड करता है डीशील्डिंग को। जब डीशील्डिंग होता है तो डेल्टा वैल्यू इंक्रीज होता है केमिकल शिफ्ट में।
Delta value of same sample will be different. तो यहाँ पर क्या होता है, जब भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है तो सेम सैंपल का जो डेल्टा वैल्यू है वो डिफरेंट हो जाता है। कैसे डिफरेंट होता है, मान लो यहाँ पर ओ एच ओ एच दो अलग अलग ग्रुप है और यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो गया, यहाँ पर ये वाला जो बॉन्ड है डैश्ड बॉन्ड है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड है मान लो, तो इसका जो डेल्टा वैल्यू होगा वो और इसका जो डेल्टा वैल्यू होगा वो, वो डिफरेंट होगा। मीन्स इसमें जो डेल्टा वैल्यू होगा वो थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा, इसका डेल्टा वैल्यू के कंपैरिजन में जो नीचे वाला है वो थोड़ा इंक्रीज हो जाएगा। सेम चीज हाइड्रोजन बॉन्डिंग का इफेक्ट आईआर में भी आता था और यहाँ भी आता है। सेकंड एग्जांपल देख लेते हैं, यहाँ पर एन एच ग्रुप है और यहाँ पर ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, तो इसका डेल्टा वैल्यू ऊपर वाले का डेल्टा वैल्यू के कंपैरिजन में जो नीचे वाले का डेल्टा वैल्यू है वो क्या हो जाएगा, हायर हो जाएगा। तो ये होता है हमारा effect of hydrogen bonding on delta value due to solvent. तो आई होप आपको सॉल्वेंट का एनएमआर में 1H NMR में सॉल्वेंट का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा तो आप बहुत ही ईजिली सॉल्व कर सकते हो। Thank you so much.